आज की ये कहानी है हेमंत सोरेन की, जो वर्तमान में झारखंड के चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री हैं। तो आज की इस वीडियो क्लास में हम लोग झारखंड के मुख्यमंत्री के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे और इनके बारे में जानेंगे। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए इनकी पत्नी है और आप लोग देख रहे होंगे इनके दोनों बच्चे और ये और इनकी पत्नी। ये आप देखिए इनके पिताजी है हेमंत सोरेन के। और झारखंड के बारे में बात करें तो आप देखिए ये हमारा प्यारा भारत है। यहाँ आपको झारखंड देखने को मिलेगा। रांची इसकी राजधानी है। इसकी सीमा बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से लगती है। 15 नवंबर सन 2000 में बिहार से अलग करके इसे राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा में इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छह सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। उन्यासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में आपका झारखंड फैला हुआ है। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो हेमंत सोरेन इनका पूरा नाम है और इनका जन्म 10 अगस्त 1975 में हुआ था। इनका जन्म नेमरा रामगढ़ जिला बिहार में हुआ था। उस समय बिहार में पढ़ता था ये, अब जो झारखंड में पढ़ने लगा है। ये अनुसूचित जनजाति से आते हैं, एसटी है। और एक हमारे देश की दुर्भाग्य कहिए आप लोग कि जब भी किसी व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो उसकी जाति और धर्म पहले देखा जाता है। तो ये अनुसूचित जनजाति से आते हैं। इनके पिता का नाम शिबू सोरेन जो राजनेता रहे हैं और इनकी मां का नाम रूपी सोरेन जो किसान जुड़ी रही किसान परिवार से। पत्नी का नाम कल्पना सोरेन है, ये व्यवसायी हैं, बिजनेसमैन हैं और इनके दो बेटे हैं। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो पटना हाई स्कूल पटना बिहार से इन्होंने शुरुआती शिक्षा ली है और आगे की शिक्षा बिरला प्रौद्योगिकी संस्थान मेसरा रांची झारखंड से पूरी की हुई है। भारतीय राजनेता है, पॉलिटिशियन है और झारखंड मुक्ति मोर्चा की ये क्या है, जुड़े हुए हैं और उन्नीस सौ बहत्तर में इस पार्टी की स्थापना हुई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग इनकी राजनीतिक यात्रा की देखें, राजनीतिक सफर देखें तो 2005 में झारखंड विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन वह स्टीफन मरांडी से हार गए थे। और अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना होता है ना तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है, कभी तक आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ 24 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप देखिए नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे। फिर आप देखिए 24 जून 2009 में उन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुना गया। और राज्यसभा की अगर हम बात करें तो विधायकों के द्वारा चुनाव होता है राज्यसभा सदस्य का। अगर आपको राज्यसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। और 12 सदस्यों को आप देखते हैं राज्यसभा में राष्ट्रपति साहब मनोनीत भी करते हैं। फिर 4 जनवरी 2010 को वह झारखंड के दुमका निर्वाचन क्षेत्र से विधायक चुने जाने के बाद राज्यसभा से इन्होंने इस्तीफा दे दिया, क्योंकि अगर राज्यसभा लोकसभा के सदस्य हैं तो उनमें से एक सीट अपने आप के पास रखनी होती है, या विधानसभा राज्यसभा के हैं या विधानसभा लोकसभा के हैं तो एक ही जगह से आप सदस्य रह सकते हैं। 2009 में उन्हें झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। फिर आप देखिए 11 सितंबर 2010 को उन्हें झारखंड के उप मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया। 13 जुलाई 2013 को हेमंत सोरेन को झारखंड के पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में भी नियुक्त किया गया। फिर आप देखिए 23 दिसंबर 2014 को वह बरहेट विधानसभा क्षेत्र से विधायक के रूप में चुने गए और 2014 में झारखंड विधानसभा चुनाव में भाजपा को बहुमत मिलने के बाद 8 जनवरी 2015 को उन्हें विपक्ष के नेता के रूप में नामित किया गया। फिर आप देखिए 23 दिसंबर 2019 को उन्हें फिर से झारखंड विधान चुनाव विधानसभा चुनाव में बरहेट विधानसभा सीट से विधायक के रूप में चुना गया था। और आप देखेंगे कि 29 दिसंबर 2019 को हेमंत सोरेन ने झारखंड के 11वें मुख्यमंत्री के रूप में मुख्यमंत्री बने थे। ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। इनसे जुड़े हुए आप देखते हैं कि कुछ विवाद भी है। तो 2017 में झारखंड के सीएम रघुवर दास ने हेमंत सोरेन को झारखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में आमंत्रित किया, लेकिन हेमंत ने यह कहते हुए निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया कि सम्मेलन भूमि हथियाने वालों का एक महाचिंतन चिंतन शिविर है और यह आदिवासियों, मूलवासियों और राज्य के किसानों की भूमि को लूटने के लिए आयोजित किया जा रहा है। अभी आप देखते हैं कि इन पर चुनाव आयोग सदस्यता समाप्त होने का भी आप देखते हैं कि खतरा मंडरा रहा था और आप देखते हैं कि इनकी ये पूरा मामला क्या है। तो दरअसल आरटीआई एक्टिविस्ट शिव शर्मा ने दो पीआईएल दाखिल की, दायर की और एक सीबीआई और ईडी से माइनिंग घोटाले की जांच कराने की मांग की गई थी। सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है और ईडी मतलब निदेशक की बात, किसकी बात हो रही है? प्रवर्तन निदेशालय की, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की। और ये मामला सीएम हेमंत सोरेन से जुड़े खनन लीज और सेल कंपनियों में उनके और उनके करीबियों की हिस्सेदारी से जुड़ा है। आरोप इन पर लगा था कि सीएम हेमंत ने अपने पद का दुरुपयोग कर स्टोन क्योरी माइंस अपने नाम आवंटित करा ली थी। सोरेन परिवार पर सेल कंपनी में इन्वेस्ट कर अकूत संपत्ति अर्जित करने का आरोपी है और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट और चुनाव आयोग ने भी सुनवाई की थी। दोनों ने जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा नौ ए के तहत लाभ का पद से जुड़े नियमों के उल्लंघन को लेकर सुनवाई की थी। यह अब ये सुनवाई पूरी हो चुकी, लेकिन अभी तक फैसला सामने ही नहीं आया।
तो आप लोग कह सकते हैं कि एक शॉर्ट बायोग्राफी, शॉर्ट कहानी किसकी है? हेमंत सोरेन की, झारखंड की चीफ मिनिस्टर की। आगे क्या होता है, आगे क्या इनकी राजनीतिक यात्रा रहती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। सबसे अच्छी बात रहती है कि आप लोग एक सामान्य जानकारी रखा है।